महाराष्ट्र में शिंदे सरकार के मंत्रिमंडल का दूसरा विस्तार जल्द हो सकता है। शिंदे सरकार के विस्तार को लेकर संकेत मिलने शुरू हो गए हैं और जल्द ही तारीख सामने आ सकती है। BJP नेता और शिंदे सरकार में मंत्री सुधीर मुनगंटीवार ने कहा कि महाराष्ट्र सरकार के मंत्रिमंडल की मौजूदा रिक्तियों को भरने के लिए जल्द ही कैबिनेट विस्तार होने की उम्मीद है। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री के रूप में 30 जून को शपथ ग्रहण करने वाले एकनाथ शिंदे ने पहली बार 9 अगस्त को अपने मंत्रिमंडल का विस्तार किया था। महाराष्ट्र में शिंदे सरकार के पहले कैबिनेट विस्तार में 18 मंत्रियों ने शपथ ली थी। शिवसेना के बागी गुट और भारतीय जनता पार्टी के 9-9 विधायकों को इसमें मंत्री बनाया गया था। BJP के जिन 9 विधायकों को मंत्रिपरिषद में शामिल किया गया उनमें गिरीश महाजन, चंद्रकांत पाटिल, राधाकृष्ण पाटिल, सुधीर मुनगंटीवार, विजय कुमार गावित, सुरेश खाड़े, अतुल सावे, मंगल प्रताप लोढ़ा और रविंद्र चौहान शामिल हैं। मुनगंटीवार ने कहा कि हमने हाल ही में सरकार बनाई और मुख्यमंत्री सहित उप मुख्यमंत्री समेत 20 मंत्रियों को शामिल किया। नियमानुसार महाराष्ट्र में 43 मंत्री हो सकते हैं। ऐसे में अभी 23 और विधायकों को मंत्री बनाया जा सकता है। वहीं एकनाथ शिंदे खेमे ने उदय सामंत, संदीपन भुमरे, गुलाबराव पाटिल, दादाजी भूसे, शंभूजी राज देसाई, संजय राठौर, अब्दुल सत्तार, तानाजी सामंत और दीपक केसकर को भी कैबिनेट में शामिल किया है। कैबिनेट मंत्री मुनगंटीवार ने कहा कि पिछली सरकार में 33 मंत्री थे, ऐसे में शिंदे सरकार में कुछ नए चेहरों को मंत्री बनाया जा सकता है। महाराष्ट्र में मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री मंत्रिमंडल विस्तार के मामले पर चर्चा कर रहे हैं। नए विधायकों को आम जनता की सेवा करने का मौका मिल सके, इसलिए मंत्रिमंडल का विस्तार बहुत जल्द हो सकता है। सूत्रों के हवाले से जानकारी ये भी मिल रही है कि दो कांग्रेसी नेता जिन्होंने पहले मंत्री के रूप में कार्य किया था, वो कथित तौर पर सत्तारूढ़ गठबंधन के संपर्क में हैं। साथ ही उन्हें मंत्रिमंडल विस्तार के हिस्से के रूप में शपथ दिलाई जा सकती है। आपको बता दें कि कांग्रेस में ये दरार तब सामने आई थी जब जून में हुए एमएलसी चुनाव में कम से कम 7 विधायकों ने भाजपा के पक्ष में वोट किया था।